Hello friends, welcome back to our channel Law Positive Academy. Today we will discuss about definition of lease. Section 105 Transfer of Property Act 1882 defines the definition of lease. दोस्तों लीज का डेफिनेशन क्या है? ये transfer of property act section 105 के अंडर डिफाइन किया गया है। Lease means transfer of possession of immovable property in favour of person for a limited period और for property in consideration of a price paid और promise to be paid और money, share of crops, service और एनी अदर थिंग्स। लीज का मतलब क्या होता है? Transfer of possession of immovable property, यानी इमूवेबल प्रॉपर्टी का पोजेशन ट्रांसफर किया जाता है इन फेवर ऑफ, किसके फेवर में? A person for limited period. कोई अगर एक व्यक्ति है उसको लिमिटेड पीरियड के लिए प्रॉपर्टी का पोजेशन ट्रांसफर किया जाता है और कंसिडरेशन ऑफ प्राइस पेड और प्रॉमिस टू बी पेड और मनी, शेयर ऑफ क्रॉप्स, सर्विस और एनी अदर थिंग्स के लिए क्या किया जाता है? पोजेशन इमूवेबल प्रॉपर्टी का दिया जाता है। उसी को क्या बोलते हैं? लीज बोलते हैं। डेफिनेशन ऑफ लेजर। लेजर यानी कि landlord. The party who transfer a possession is known as lessor. Lessor किसको बोलते हैं? आम भाषा में क्या बोलते हैं उसको? लैंडलॉर्ड बोलते हैं। The party who transfer a possession is known as lessor. जो भी पार्टी ट्रांसफर कर देता है पोजेशन उसको क्या बोलते हैं? लेसर बोलते हैं। डेफिनेशन ऑफ लेसी। लेसी को क्या बोलते हैं? टेनेंट बोलते हैं। The party in whose favour the possession is transferred is called lessee. Party ने किसके फेवर में पोजेशन दे दिया है इमूवेबल प्रॉपर्टी का, उस पर्सन को क्या कहते हैं? लेसी कहते हैं। Definition of premium. The price is called premium. जो भी टेनेंट जो भी है अपने लैंडलॉर्ड को जो भी अमाउंट दे रहा है, मनी दे रहा है, उसी को क्या बोलते हैं? प्रीमियम बोलते हैं। Definition of rent. The money, share, service और other thing is called rent. The money, share, service और अदर थिंग is called rent. यानी कि पैसा रहेगा, जो भी कोई बेनिफिट का शेयर आएगा उसके ऊपर जो भी सर्विस आएगा, कोई अदर थिंग्स रहेगा, उस चीज़ को क्या बोलते हैं? रेंट बोलते हैं। Essential element of lease. Lease के लिए क्या-क्या ज़रूरी है वो हम देखेंगे। First one is the parties, that is transferor and the transferee.
पहला चीज़ क्या है इसेंशियल एलिमेंट Of Lease के लिए? द पार्टीज। देखो, लीज एक तरफ का ही कॉन्ट्रैक्ट रहता है और कॉन्ट्रैक्ट के लिए दो पार्टीज की ज़रूरत रहती है। इसमें क्या रहता है? Transferor and transferee, major and sound mind, दोनों भी क्या होने चाहिए? मेजर होने चाहिए, उसकी एज 18 ईयर कंप्लीट हो जानी चाहिए एंड साउंड माइंड होने चाहिए। Second one is the demise, that is right to enjoy immovable property. Second one क्या आता है? डिमाइस आता है, यानी कि right to enjoy immovable property. जो भी प्रॉपर्टी है इमूवेबल प्रॉपर्टी, उसका यूज करना चाहिए। ट्रांसफर ऑफ पार्शियल इंटरेस्ट इसको बोलते हैं। थर्ड वन इज आता है the term, that is the duration Of Lease. जो भी आपने, अ, लीसी को दे दिया है उसको क्या चाहिए? एक ड्यूरेशन चाहिए। फोर्थ वन इज आता है the consideration, that is premium और रेंट। ऊपर आपने देखा है प्रीमियम और रेंट वही चाहिए, कंसिडरेशन होना चाहिए। अब आता है फॉर्मेलिटीज Of Lease. फॉर्मेलिटी क्या-क्या होती है लीज के लिए? First one is if agreement is of less than 12 month then only stamp duty is payable. अगर आपका एग्रीमेंट 12 महीने से कम है, less than 12 month, then only stamp duty is payable. जो भी स्टैम्प ड्यूटी है खाली वही पे करना चाहिए। Second one, if lease is exceeding 12 month then agreement and registration is made. आपको पहले में क्या दिया है, अगर 12 महीने से कम है एग्रीमेंट आपका तो ओनली स्टैम्प ड्यूटी, और 12 महीने से ज़्यादा रहेगा तो क्या करना चाहिए? एग्रीमेंट भी करना चाहिए और उसके साथ रजिस्ट्रेशन भी करना चाहिए। Thank you friends, bye bye.